जय हिंद my dear students, EDU family से जुड़े हुए जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका हमारे तरफ से जय हिंद। और अब आपका जो है वो रूटीन तो आ ही चुका है, आप लोग रूटीन देख ही लिए होंगे, ठीक है। और नहीं देखे हैं तो हमारे वेबसाइट पर डाला हुआ है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इसी वीडियो लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कीजिएगा तो वेबसाइट लिंक मिल जाएगा आपको। वहाँ पे आपको क्या है पूरा डाला हुआ है आपका शेड्यूल, जितना आपका TERM 2 का क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों लोगों के लिए। तो अब हम लोग इस क्लास में क्या करने वाले हैं और इस क्लास से लेकर के आपके एग्ज़ाम तक के क्लास जितने भी आएंगे उसमें क्या होगा वो आपको मैं सबसे पहले बताऊं। तो my dear student, आपको मैं सबसे पहले ये बता दूं कि अब जो है, यानी अब से जो आपको क्लास मिलेगा ये क्लास आपका सिर्फ प्रैक्टिस सेशन क्लास होगा। और हाँ, एक बात याद रखिएगा, प्रैक्टिस सेशन का मतलब मैं ये नहीं करूँगा कि जो मन में आए सो क्वेश्चन कराऊं। मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट क्वेश्चन कराऊंगा जो आपके एग्जाम में हूबहू मिलेगा ही मिलेगा। यानी आपके एग्जाम में जब आपके पास पेपर आएगा तो आपको वो क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपके पेपर में। मैं उस तरह का क्वेश्चन कराने जा रहा हूं, तो आप लोग प्लीज़ सीरियसली जो है हर क्लास को देखिएगा और पूरे क्लास का नोट्स बनाइएगा। थोड़ा सा रिवीजन करना हो तो रिवीजन कर लीजिएगा हर एक क्वेश्चन का। हम लोग question practice जम के करने वाले हैं, चाहे वो आपका NCERT के इंडेक्स चैप्टर से हो या फिर आपका NCERT के चैप्टर जो प्रीवियस बैक एक्सरसाइज में दिया हुआ एक्सरसाइज है वो हो, या फिर आपका NCERT का एग्जाम्पलर हो, या फिर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो, या फिर प्रीवियस ईयर हो। यानी हर तरह से हम लोग क्वेश्चन को जो है वो सॉल्व करेंगे। 360 डिग्री पर हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, यानी कि चारों तरफ से आपको जहां से आपका क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट लगेगा वो क्वेश्चन मैं वहां से उठा के ले, ले आया हूं और मैं आपको प्रैक्टिस करा के भेजूंगा एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो बस आपके तरफ से एक ही सपोर्ट चाहिए कि आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें ताकि हमको मोटिवेशन मिलता रहे, और हमको मोटिवेशन मिलेगा तो आपको इस तरह का बेहतरीन क्लास जो है प्रोवाइड होता रहेगा, बीच में कभी गैप नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग का प्यार जो है सपोर्ट हमें मिलता नहीं है, इसलिए जो है बीच में थोड़ा सा गैप हो जाता है। लेकिन अगर आप लोग सपोर्ट बहुत अच्छे से करेंगे, चैनल को शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, तो आपका जो है ये हमेशा जो है वीडियो लेक्चर्स आपके एग्जाम तक जो है वो मिलता ही रहेगा रेगुलर, ठीक है। चलिए, तो बहुत सी बातें हो गई, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना सेशन को। और सबसे पहले हम लोग NCERT का क्वेश्चन को जो है वो ख़त्म करेंगे my dear students. So NCERT का क्वेश्चन का सबसे पहले इंटेक क्वेश्चन, यानी कि चैप्टर जब पढ़ते हैं तो चैप्टर के बीच में ही आपको दो तीन क्वेश्चन मिल जाते हैं, तो उसको हम लोग NCERT इंटेक्स क्वेश्चन कहते हैं।
के बुक में।
सो NCERT इंटेक्स क्वेश्चन में जो है आपका ये है NCERT का इंटेक्स क्वेश्चन।
ये आपका यहाँ पर है N C E R T intex question. तो देखिए अब हम लोग यहाँ स्टार्ट करने वाले हैं NCERT intex question का सबसे पहला क्वेश्चन। ये पार्ट बाय पार्ट आपको मिलेगा, बट हाँ एग्जाम से पहले तक में आपका पूरा केमिस्ट्री और पूरा आपका जो ये है फिजिक्स है ये आपका कंप्लीट मिलेगा, पूरा प्रैक्टिस सेशन। बायोलॉजी तो मुझे <laughs> आता ही नहीं है, बायोलॉजी ऐसे टेंथ में पढ़ा हूँ बायोलॉजी, लेकिन बहुत टाइम हो गया तो थोड़ा सा मैं भूल गया हूँ, ठीक है, इसलिए बायोलॉजी में नहीं पढ़ा रहा, क्योंकि मेरे, मेरे पास जो मेरे पास नॉलेज है, ठीक है, मैं उसको आपको देने का कोशिश करता हूँ। <coughs> अब जिसका मेरे पास अच्छा नॉलेज है ही नहीं, थोड़ा सा नॉलेज है, पूरा बढ़िया से नहीं है, तो मैं उसको क्यों आपको पढ़ाऊँ, मैं आपको क्यों झूठ वूठ का जो है फंसाऊँ अपने पास। तो आपको अगर कोई बायोलॉजी का टीचर बढ़िया दिखता है यूट्यूब पर ही फ्री में जो पढ़ाते हो, जैसे हम लोग करते हैं अपना चैनल पर, वहाँ पे आप जाके उनका प्रैक्टिस सेशन क्लास देख ले और अपना बायोलॉजी को भी कंप्लीट कर ले। बाकी यहाँ पे आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, मैथ का भी कुछ दिन बाद जो है आपका स्टार्ट होगा प्रैक्टिस सेशन, और पूरा प्रीवियस ईयर यानी 360 डिग्री पर आपका सारा क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। एक क्वेश्चन आपके जो, जो भी आपको मिलेगा, ए, ए, क्वेश्चन सीट, ठीक है, क्वेश्चन सीट आप जैसे एग्जाम बैठेंगे आपको मिलेगा, तो उसमें एक क्वेश्चन आपको नहीं लगेगा कि मैं बना के नहीं आया हूँ, ठीक है, बस आप लोग जुड़े रहिए क्लास में। तो सबसे पहला क्वेश्चन माय डियर स्टूडेंट ये कहता है कि what would be the electron dot structure carbon dioxide which has the formula of C O two. यानी यहाँ से आपसे सिंपल सा पूछा है क्या चीज़, सी ओ टू का आपसे स्ट्रक्चर पूछ लिया है इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा जो है वो इसको थोड़ा सा मैं कम करूँगा, इसका वो काफ़ी ज़्यादा गढ़ा हो गया था। चलिए अब देखते हैं, अब सही है, अब सही है ना, हाँ। सो, आपसे पूछा है what would be the electron dot structure of carbon which has the formula of C O two. यानी आपसे carbon dioxide का, carbon डाइऑक्साइड का जो है आपसे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर जो है वो पूछा है। यार ये देखिए आपके एग्जाम में सीबीएसई 2019 में जो है ये पूछा गया क्वेश्चन है। सो, इसको देखते हैं इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, अगर आपके पेपर में आ जाए तो आप कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए, सो आपको कुछ नहीं करना, आपको सी ओ टू का जो स्ट्रक्चर बनाना है तो आप थोड़ा सा सी ओ टू के बारे में बता देंगे वहाँ पर आपके एग्जाम में, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका आएगा तो 3 नंबर में या फिर 4 नंबर में ही आएगा। तो 3-4 नंबर में आया तो सिर्फ स्ट्रक्चर तो आपसे पूछेगा नहीं, उससे रिलेटेड आपको कुछ लिखना भी होगा। तो आप क्या लिखेंगे इससे रिलेटेड आप यहाँ देख सकते हैं क्या कि in carbon dioxide, carbon dioxide gas में आपको खुद यार पता है स्ट्रक्चर वहाँ फार्मूला ही आप देख के बता सकते हैं कि उसमें 2 ऑक्सीजन का ग्रुप जो है वो जुड़ा हुआ है मॉलिक्यूल्स। सो आप क्या बोलेंगे कि the two oxygen atoms are bonded on each either side with carbon atom. यानी आप देख सकते हैं ध्यान से कि carbon एटम के जो है दोनों साइड, carbon एटम के दोनों साइड जो है वो ऑक्सीजन जो है अपना डबल बॉन्ड के साथ अटैच्ड हुआ है, ठीक है। तो आप वो चीज़ अपना लैंग्वेज में जो है आप वहाँ लिख के शो करेंगे कि carbon जो, carbon के साथ जो है वो दोनों साइड जो है ऑक्सीजन वो डबल बॉन्ड के साथ जो है वो आपका अटैच्ड हुआ है और वहाँ पे दो ऑक्सीजन है, यानी कि the two oxygen atoms are bounded on either side, then उसके बाद with a carbon atom by double bond, double bond के साथ। सो, आपको पता होना चाहिए those there are two double bonds in CO2। अब दो ऑक्सीजन है तो एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड फॉर्मेशन करता है, तो दो ऑक्सीजन है तो क्या करेगा, दो डबल बॉन्ड फॉर्मेशन होगा वहां पर। तो आप यहाँ जैसे कि देख सकते हैं, आप यहाँ फिगर पे, इस फिगर में आपको carbon के साथ दो डबल बॉन्ड जो है वो दिख रहा होगा। ये थोड़ा सा जानकारी आप देंगे अपने एग्जामिनर को जो आपका कॉपी चेक करेगा। Then उसके बाद carbon जो है वो शेयर करता है two electrons in the formula of double bond with one oxygen atom and another two electrons with another oxygen atom. अब आपको पता है कि carbon जो है वो अपना दो बॉन्ड जो है वो सॉरी दो इलेक्ट्रॉन जो है वो शेयर करता है। carbon क्यों करता है दो इलेक्ट्रॉन शेयर, तो आपको मैं बता दूं, अब carbon जो है <coughs> सॉरी carbon जो है ऑक्सीजन के साथ अपना कितना इलेक्ट्रॉन शो करता है, carbon अपना ऑक्सीजन के साथ दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करेगा। इसलिए क्योंकि ऑक्सीजन के पास जो है, मैं अगर आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँ तो आप यहाँ पे देख लीजिए ध्यान से, मैं आपको इसका पीछे का रीज़न बताता हूँ, तो आप यहाँ से ध्यान से देखिए my dear student कि अगर मैं ऑक्सीजन का, सॉरी हाँ चलिए पहले मैं carbon का निकाल लेता हूँ। अगर मैं carbon का वैलेंसी निकालना चाहूँ तो वैलेंसी आप ऐसे निकालते हैं के एल एम एन करके, ठीक है। अब carbon का जो है एटॉमिक नंबर देखेंगे तो carbon का एटॉमिक नंबर सिक्स है, तो आप यहाँ पे दो रखेंगे, यहाँ पे चार रखेंगे, जोड़ने पे छः आ रहा है, यानी कि carbon का जो एटॉमिक नंबर सॉरी वैलेंसी है वो टू और फोर हो जाएगा। वहीं पर अब यहाँ पे मैं carbon का वैलेंसी में देखो टू और फोर होगा, तो लास्ट में यहाँ पे carbon के पास कितना बच रहा है, आउटर मोस्ट सेल में इसका कितना इलेक्ट्रॉन बचा, चार, यानी कि carbon जो है carbon के इस तरह से चार डॉट से आप शो करेंगे कि carbon के आउटर ये जो डॉट होता है वो इलेक्ट्रॉन होता है, और ये इलेक्ट्रॉन कैसा होता है, ये आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जितने भी इलेक्ट्रॉन बचे हुए रहते हैं वही ये डॉट शो करता है उन इलेक्ट्रॉनों को, चार इलेक्ट्रॉन को जो है ये शो करता है। अब मैं यहाँ पे ऑक्सीजन का देखूँ ओ टू का, तो ऑक्सीजन का जब मैं देख रहा हूँ तो के एल एम एन, ठीक है, यहाँ मैं ओ टू का नहीं देख रहा हूँ, सिर्फ ओ का देख रहा हूँ, तो यहाँ से ओ टू को आप हटा देंगे, टू को हटा देंगे, ठीक है। सिर्फ मैं किसका देख रहा हूँ, ओ का देख रहा हूँ, ऑक्सीजन का। तो ऑक्सीजन आठ पे आता है, इसका एटॉमिक नंबर आठ होता है, तो दो यहाँ रखेंगे, छः यहाँ रखेंगे। तब my dear friend यहाँ ध्यान से आप देखिए क्या ध्यान से कहानी देखिएगा, वैलेंसी में आपको पता होना चाहिए कि वैलेंसी जो है आपका किसी भी इलेक्ट्रॉन का, वैलेंसी आपका किसी भी इलेक्ट्रॉन का क्या होता है, एक सेकेंड, वो जीरो से बड़ा होता है या जीरो के इक्वल होता है, और आपका कहाँ तक जाता है तो चार से छोटा होता है या चार के बराबर होता है वैलेंसी, ठीक है। चार भी नहीं होता है मेरे ख्याल से, चार भी मेरे ख्याल से क्या होता ही नहीं है, चार किसी का वैलेंसी होता ही नहीं है, चार से छोटा ही आपका वैलेंसी होता है। और किससे बड़ा होता है तो जीरो से बड़ा होता है और चार से छोटा होता है, चार भी नहीं होता है। जैसे यहाँ कार्बन के आउटर मोस्ट सेल में जो है आउट वैलेंसी किसको कहते हैं कि आप जब वैलेंसी निकालेंगे, के एल एम करके जब आप निकालेंगे तो आउटर मोस्ट सेल में जितना इलेक्ट्रॉन बचता है वही उसका वैलेंसी होता है, ठीक है। बट वैलेंसी का एक रूल भी है, क्या चीज कि आउटर मोस्ट सेल में उसका जीरो से बड़ा और चार से छोटा इलेक्ट्रॉन बचना चाहिए, तब वो उसका वैलेंसी होगा। अगर चार से बड़ा हो रहा है तो हम उसको आठ में से माइनस कर देते हैं। पूरा कहानी अगर आपको बढ़िया से वैलेंसी समझना है तो मैं यहाँ आई बटन पे लिंक दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से समझ लीजिएगा क्योंकि वीडियो फिर लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पे ऑक्सीजन का देखिए तो ऑक्सीजन का लास्ट में बच रहा है छः, कार्बन का तो चार बच रहा है, चार बच रहा है तो यार ये इसका तो वैलेंसी हम बोल नहीं सकते कि कार्बन का वैलेंसी चार होता है, ठीक है। <coughs> लेकिन अब यहाँ पे अगर मैं बोलूँ, यहाँ पर जब ए, ए, ऐसे बोल सकते हैं आप कार्बन का वैलेंसी चार होता है, क्योंकि यहाँ पे मैं देखा दिखाया हूँ आपको कि वैलेंसी चार के इक्वल तक जो है वो चला जाता है, ज़्यादा ऐसे चार होता नहीं है, लेकिन कार्बन के केस में मान लिया जाता है कि वैलेंसी उसका चार होता है, यानी टेट्रा वैलेंसी जो है कार्बन शो करता है, ये हम लोग मान लिया जाता है, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में बेचा जो कार्बन है वो टेट्रा वैलेंसी जो है यानी चार अपना वैलेंसी शो नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन कोई किसी को दे कैसे सकता है, या फिर चार इलेक्ट्रॉन कोई कोई जो है अपना इलेक्ट्रॉन किसी से ले भी नहीं सकता, उतना एनर्जी वो कैसे जो है अपना गेन करेगा या लॉस करेगा, ये हो ही नहीं सकता। ये मैं अभी आगे पढ़ाऊंगा आपको क्वेश्चन के दौरान ही, अभी आप जुड़े रहिए तो क्लास में, कंफ्यूजन जो भी होगा वो सारा कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। देन अब यहाँ ऑक्सीजन का देख रहे हैं तो ऑक्सीजन के लास्ट में छः बच रहा है, अब छः बच रहा है तो यार ये देखो चार से तो बड़ा हो गया, तो हम क्या बताएं कि चार से बड़ा हुआ तो हम उसको आठ में से माइनस कर देंगे, सो एट में से सिक्स को माइनस करेंगे तो टू आएगा। यानी अब याद रखिएगा, आपको पता होना चाहिए कि हर एक एलिमेंट जो है वो ऑक्टाहेड्रल को जो है वो अचीव करना चाहता है। ऑक्टाहेड्रल का मतलब है कि लास्ट वाला जो आउटर मोस्ट सेल है उसमें आठ इलेक्ट्रॉन वो अचीव करना चाहता है। क्यों करना चाहता है? स्टेबल होने के लिए, यानी कि नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को पाने के लिए जो है, यानी स्टेबल होने, क्योंकि नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन जो है वो क्या होता है, एक स्टेबल होता है, ठीक है। जैसे हीलियम हुआ, सोड, ए, ए, ये नियॉन हुआ, आर्गन हुआ, ये सब क्या है, ये सब हैलोजन फैमिलीज में आते हैं और ये स्टेबल होते हैं, ठीक है। सॉरी हेलोजन, हेलोजन नहीं, नोबल फैमिलीज में आते हैं और ये क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं, ठीक है। नोबल फैमिली, नोबल गैस जो है ये होते हैं आपका हीलियम हुआ, नियोन हुआ, आर्गन हुआ, ये सब हीलियम फैमिली में आते हैं और ये काफ़ी स्टेबल होते हैं क्योंकि इनके आउटर मोस्ट सेल में जब इनका वैलेंसी निकालिएगा, हीलियम का आपका निकालिएगा, चाहे आप नियोन का निकालिएगा, आर्गन का निकालिएगा, तो दो या फिर आठ, यानी कि फुलफिल इलेक्ट्रॉन जो है वो आपको मिलेंगे, यानी कि के सेल में दो होता है मैक्सिमम रख सकते हैं, एल में आठ रख सकते हैं, तो पूरा फुलफिल जो है वो मिलेंगे इन सब इलेक्ट्रॉनों का, किनका, नोबल गैस इलेक्ट्रो एलिमेंट्स का, ठीक है। बट यहाँ ऑक्सीजन का देख रहे हैं तो लास्ट में छः बच रहा है। अब ये बेचारा चाहता है कि हम स्टेबल हो, यानी कि मैं नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में आऊँ, तो इसको और दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये दो इलेक्ट्रॉन किसी से ले लेगा, तो जब ये लेगा तो दो माइनस में जाएगा बेचारा, ये दो तो माइनस में जाएगा ना। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैं आपको प्लीज़ सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप जो है एक बार जाकर वैलेंसी वाला जो है वीडियो देख के आइए, देन इसके बाद इस वीडियो को देखिए तो आपको पूरा मस्त से मस्त समझ में आएगा, मैं ये गारंटी लेता हूँ, ठीक है। चलिए, तो आपका यहाँ दो माइनस में हुआ कार ऑक्सीजन। अब इसका मतलब ये हुआ कि ये दो जो है माइनस का मतलब ये है कि ऑक्सीजन जो है वो दो इलेक्ट्रॉन के साथ ही अपना शेयरिंग करेगा किसी भी ए, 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 क्या कहते हैं एलिमेंट के साथ। तो कार्बन का चार जो है बन, बना हुआ था और ऑक्सीजन का दो जो है वो होगा, यानी ऑक्सीजन जो है वो अपने आगे दो डॉट ऐसे शो कराएगा, ऐसे दो डॉट, यानी ये दो इलेक्ट्रॉन अपने किसी के साथ शेयरिंग कर सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कैसा है क्या है कहानी। तो अब इतना उम्मीद है आप समझ गए होंगे। तो जब आपको इतना समझ में आएगा तब आगे का और आपको बहुत बढ़िया से समझ में आ ही जाएगा। देन अभी हम लोग पढ़े क्या आए हैं, क्या पढ़े हैं, यही पढ़े हैं कि कार्बन का चार डॉट तक हम लोगों ने अभी पढ़ा कि कार्बन जो है वो इस तरह से अपना चार डॉट जो है बनाता है, क्योंकि इसका आउटर मोस्ट सेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। और वहीं पर ऑक्सीजन जो है, एक ऑक्सीजन जो है वो दो इलेक्ट्रॉन जो है वो अपना बनाता है इस तरह से, इस तरह से ये अपना दो इलेक्ट्रॉन जो है उसके आउटर मोस्ट सेल में जो है, यानी ये दो इलेक्ट्रॉन किसी से लेता है तो वो उसका दो वैलेंस हो जाता है ऑक्सीजन का, और वही हम लोग शो करते हैं डॉट स्ट्रक्चर में। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हो गया, अब ये यहाँ पर क्या हो गया, अब ये कार्बन जो है, कार्बन इसका ये देखिए, और ऑक्सीजन देखिए, ऑक्सीजन का जो है आपका क्या हो गया, ऑक्सीजन ये देखिए इस तरह से अपना कर लेगा ऑक्सीजन, इस तरह से कर लेगा, और यही आपका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर हो जाएगा। अब मैं इसको सही से बनाने का कोशिश करूं तो सही से आप देखिएगा कैसे बनेगा इसका। अभी रुकिए, मैं इसको सही से बना के दिखाता हूं अब आपको। सही तरीके से बनाइए तो देखिए माय डियर स्टूडेंट, सही तरीके से इसका कैसे बनेगा। सही तरीके से बनाऊंगा मैं अगर इसको तो देखिए ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट सेल में छः इलेक्ट्रॉन बचा था, अभी मैं आपको वैलेंसी निकाल के दिखाया था। तो इस तरह से ऑक्सीजन जो है वो अपना छः इलेक्ट्रॉन को ऐसे शो करेगा। तो दो दो चार इधर हो गया, दो दो चार इधर हो गया। तो ये देखिए इसका ऑक्सीजन का छः इलेक्ट्रॉन जो है छः डॉट आपको दिख रहा होगा। उसी तरह ये कार्बन जो है, कार्बन अपना चार जो है वो डॉट शो करेगा, तो इस तरह से चार डॉट कर लेगा। ऑक्सीजन इधर दो ऑक्सीजन है तो दोनों ऑक्सीजन को हम जोड़ लेते हैं इस तरह से। देखिए तो ये देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन जो है अपना ऑक्टेट रूल पूरा करेगा, यानी आठ इलेक्ट्रॉन को पूरा करेगा। तो ये जो है कार्बन का भी ये दोनों इलेक्ट्रॉन वो अपने पास ले लेगा। अब इनके बीच में जब हम गिनेंगे कि कितना इलेक्ट्रॉन हो रहा है, तब गिन लीजिए कितना इसका इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ये तो ऑक्सीजन का ही था, कार्बन का भी ये दोनों ले लिया ऑक्सीजन, तो आठ हो गया पूरा, यानी कि ऑक्सीजन अपना पूरा ऑक्टेट पूरा कर लिया। उसी तरह से यहाँ पर जो ये वाला ऑक्सीजन है ये भी कार्बन का दोनों इलेक्ट्रॉन ले लेगा और दोनों इलेक्ट्रॉन लेके अपना आठ इलेक्ट्रॉन को ये पूरा करके बेचारा नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को पा लेगा और ये भी स्टेबल हो जाएगा। और उसी तरह से कार्बन भी जो है, कार्बन भी कहेगा अच्छा तुमने हमारा लिया तो हम भी तेरा लेगा, और ये भी इनका इलेक्ट्रॉन दोनों लेके स्टेबल हो जाएगा। कार्बन का भी देखिएगा तो कार्बन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन जो है वो मौजूद हो गया। ठीक है, तो इस तरह का ये इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर होता है। उम्मीद है आप इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर को समझ गए होंगे। और इसी तरह से जो हम लोग इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर को करते हैं, यहाँ पे आप फिगर देख सकते हैं, ये रहा आपका यहाँ पर फिगर, जैसे यहाँ बना है मैंने वैसे ही आपको बना के दिखाया है। ठीक है, अब आपको पता है कि <coughs> अब आपको एक चीज़ और मैं एक्स्ट्रा जानकारी बता दूं कि दो ये इलेक्ट्रॉन होता है, डॉट से हम लोग इलेक्ट्रॉन को शो करते हैं, तो दो डॉट मिल करके एक बॉन्ड बनाता है, दो डॉट मिल करके एक बॉन्ड बनाता है। तो अगर मैं यहाँ पर बॉन्ड को जो है वो पारना चाहूँ इस जगह पर, इस जगह पर जहाँ पे इनका शेयरिंग हो रहा है वहाँ पर कोवलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है, तो ये होता है दो इलेक्ट्रॉन मिल करके इस तरह से एक बॉन्ड बनाते हैं। तो ये जो बॉन्ड बना ये कोवलेंट बॉन्ड हुआ, ये जो बॉन्ड बना ये कोवलेंट बॉन्ड हुआ। अब यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, तो यही फिगर आपको यहाँ पे बना के दिखाया हुआ है, ये देखिए इस तरह से। ठीक है, तो एक क्वेश्चन को समझाने में देखिए कितना टाइम लग गया, लगभग दस मिनट से ऊपर जो है हम लोग का लग गया। सो उम्मीद है समझ रहे होंगे, क्योंकि मैं डिटेल से समझ समझाते चला जा रहा हूँ ताकि इस तरह का क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आए तो छूटे ना आपसे। तो यही चीज़ आप वहाँ पे लिखेंगे, अनदर टू इलेक्ट्रॉन के साथ जो है वो अपना शेयर करता है डबल बॉन्ड, एक डबल डबल बॉन्ड जो है अदर ऑक्सीजन के साथ शो करता है और एक डबल बॉन्ड अपना अदर ऑक्सीजन के साथ शेयर करता है C O two gas, C O two structure में। In this process both the oxygen atoms and the carbon atom acquire the stable configuration. अब देखिए यहाँ पे आठ आठ इलेक्ट्रॉन अपना पूरा करके स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन को यानी नोबल गैस जैसा जो है कॉन्फ़िगरेशन को वो अचीव कर लेते हैं। So the formula of C O two molecules is given that, मैंने आपको ये पूरा स्ट्रक्चर भी आपको बता दिया। सो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको जो है चमक गया होगा बहुत बढ़िया से। यार चमका बहुत अच्छा से समझ में आया तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, वैलेंसी का कॉन्सेप्ट अगर आपको अभी नहीं समझ में आया क्योंकि मैंने थोड़ा स्पीडली बता दिया, तो आप प्लीज़ आई बटन पे क्लिक करें या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वैलेंसी जो है वीडियो मैंने बना रखा है, आप वहां पे जाके वैलेंसी को पहले देखें कैसे निकलता है, क्या होता है, कैसा ट्रिक है उसका, एंड then उसके बाद इस क्लास को जो है आप देख के उस क्वेश्चन को और बढ़िया से आप समझ सकते हैं। ठीक है, क्योंकि अगर मैं अभी उस वैलेंसी निकालना आपको सिखाने लगूँ तो वीडियो और लंबा हो जाएगा। देन नेक्स्ट में माय डियर स्टूडेंट देखते हैं क्या है। What would be the electron dot structure of molecule of sulfur which is made up of eight atoms of <coughs> sulfur. यानी कि सल्फर का आठ एटम्स जो है, यानी सल्फर का जो है एट एटम्स दिया हुआ है, यानी सल्फर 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 ऐसे करके आठ सल्फर दिया हुआ है। ठीक है, अब उनको जब आप इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में शो कीजिएगा या फिर कोवलेंट बॉन्ड की तरह शो कीजिएगा तो वो क्या किस तरह का चीज़ जो है वो दिखाएगा, ये आपको यहाँ पे बताना है। तो एक चीज़ याद रखिएगा, कार्बन का आठ एटम मिल करके एक एक क्रॉन, यानी कि एक एक तरह से बोले तो जो क्या बोलते हैं, ताज, ताज की तरह जो है वो बनाता है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में वो थोड़ा सा जो है आपका स्फीयर की तरह यानी सर्कल की तरह जो है वो हो जाता है। तो ये देखिए यहाँ पे आपको क्रॉन की तरह जो है वो दिख रहा होगा कि ताज की तरह जो है वो हमको यहाँ पे दिख रहा है। इस तरह से आप आठ इलेक्ट्रॉन को शो करेंगे, इस तरह से आठ इलेक्ट्रॉन जो है आप लिखेंगे, ऊपर नीचे ऊपर नीचे एस लिखेंगे एंड then नीचे में जो है एक एस नीचे एक ऊपर एक नीचे, एंड इन सबको जो है सिंगल बॉन्ड से ऐसे ऐसे जोड़ दे, जोड़ देंगे, जोड़ देंगे। तो ये क्वेश्चन आपका यहीं पे खत्म हो जाएगा, ठीक है। बाकी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में शो करने के कहा है तो आप सबसे पहले जो है इसका वैलेंसी निकाल लेंगे सल्फर का। तो सल्फर का वैलेंसी कितना होता है भाई, तो सल्फर है, सल्फर आता है सोलह पर। सोलह पर जब ये आता है तो इसका जब मैं के एल एम एन निकालूंगा तो दो आठ दस हो गया, दस और छः, छः हो जाएगा। यानी सल्फर पे छः डॉट जो है वो बनेंगे। लास्ट वाला में हम लोग देखते हैं ना लास्ट में कितना है, तो छः डॉट बनेगा, यानी इस तरह से ये हम छः डॉट इसको बना देंगे। उम्मीद में, उम्मीद हो रहा मतलब कि शायद आपको समझ में आ रहा होगा बहुत बढ़िया से, नहीं आ रहा है तो यार प्लीज़ एक बार वैलेंसी आप देखें। तो लास्ट में जो बचता है उतना ही हम लोग उस एटम के साथ जो है इलेक्ट्रॉन जोड़ देते हैं। तो लास्ट में छः बचा हुआ था तो मैंने छः इलेक्ट्रॉन जो है इसके सामने ऐसे जोड़ दिया, ठीक है। और इसी तरह से आठों को जोड़ देंगे इस तरह से सर्कल में करके। देखिए छः छः इलेक्ट्रॉन बना हुआ है। जैसे मैं इस सर्कल का सिर्फ बात करूँ तो इस, सॉरी इस सर्कल का नहीं, इस सल्फर का मैं सिर्फ बात करूँ तो एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो इसके पास जो है वो छः इलेक्ट्रॉन थे, दो इलेक्ट्रॉन और ये किसी से लेकर के अदर सल्फर के साथ लेकर के और ये अपना ऑक्टेट रूल को पूरा किया है, ठीक है। उसी तरह से सारा इलेक्ट्रॉन जो है वो एक लूप बना के अपना एट एट इलेक्ट्रॉन को जो है वो कंप्लीट करके, अपना एट एट इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट करके स्टेबल जो है फॉर्मेशन इन्होंने अचीव कर लिया है। और इस तरह से इनका डॉट स्ट्रक्चर बन के तैयार हो जाएगा। इस तरह से इनका डॉट स्ट्रक्चर बन के तैयार हो जाएगा। सो उम्मीद है आप समझ गए होंगे ये कहानी। नहीं समझ में आता आइए आपको एक बार यहाँ पे बना के दिखाई दे रहा हूँ। तो इस तरह से आप पहले सल्फर को जो है निकाय बनाएंगे, इस तरह से एस लिखेंगे, इसके ऊपर जो है इनका एटम जो है वो चढ़ाएंगे इस तरह से दो दो चार एंड दो छः, इस तरह से करेंगे। देन नेक्स्ट सल्फर लिखेंगे आप, नेक्स्ट जो है वो सल्फर लिखेंगे एंड देन उनका दो दो चार दो छः, देन नेक्स्ट सल्फर दो दो चार दो छः, तीन सल्फर हो गए। देन चौथा सल्फर दो दो चार दो छः, पांचवा सल्फर दो दो चार दो छः। ये मैं इलेक्ट्रॉन बना रहा हूँ छः छः, जो मैंने आपको वहाँ पे दिखाया था। कितने हुए, पाँच हुए ना। छठा सल्फर दो दो चार और ये दो छः, छः सल्फर हो गए। देन उसके बाद सल सर्कल में बनाना था ना, सर्कल में इसको बनाना है तो मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ से मिटा के और ये इसको भी थोड़ा सा मिटा देते हैं। देन उसके बाद ये दो इलेक्ट्रॉन को मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ सल्फर का। देन ये सल्फर, इसका छः इलेक्ट्रॉन, दो दो चार दो छः छः। देन ये सल्फर, इसका दो इलेक्ट्रॉन, दो सॉरी छः इलेक्ट्रॉन, दो दो चार दो छः। देन इसका सल्फर ये दो दो चार दो छः। देन इसका सल्फर दो दो चार दो छः तीन तीन छः सात आठ। देखिए ये देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर जो है बन रहा है एकदम हूबहू वैसा ही, ठीक है। इनको आपस में मिला लीजिए आठ आठ इलेक्ट्रॉन करके। जैसे ये छः थे, छः थे, हो ये छः है, छः है तो अपना ये अपना दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर करके आठ इलेक्ट्रॉन में कंप्लीट कर लेगा ये। सो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। इस तरह का स्ट्रक्चर जो है आप यहाँ पे बनते हुए दिख भी रहा होगा आपको। ये देखिए यहाँ पर इस तरह से दिख रहा है। तो इस तरह से आप इसको कंप्लीट करेंगे माय डियर स्टूडेंट। सो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कहानी कैसे है क्या है। तो आप इस तरह से आप अपना बना लेंगे इस क्वेश्चन को भी, ठीक है। मेरा काम था आपको बस क्वेश्चन को दिखाना किस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा और कैसे सॉल्व करेंगे, ये मेरा काम है। बाकी आपको रिवीजन करना आपका काम है कि आप किस तरह से आप इस सारे क्वेश्चन को रिवीजन करेंगे। देन नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि how many structural isomers can you draw from pentane. Pentane का आइसोमर कितना आप जो है ड्रॉ कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे पेंटेन, पेंटेन है तो पेंटेन यानी सी फाइव एच ट्वेल्व हो जाएगा। मैंने कैसे इसका निकाला, तो पेंट एन है, एन, एन यानी अल्केन। अल्केन का आपको जनरल फार्मूला याद होगा, क्या होता है अल्केन का general formula H two C N H two N plus two होता है अल्केन का जनरल फार्मूला। पेंटेन करा है यानी पाँच कार्बन एटम, तो एन के जगह पे पाँच रखेंगे, then two into five plus two रखेंगे। तो आप यहाँ पे जब निकालेंगे तो आपका सी फाइव और एच ट्वेल्व निकल के सामने आ जाएगा। तो इस तरह से इसका फार्मूला निकालेंगे एंड देन उसके बाद उसका आइसोमर्स जो है फाइंड कर लेंगे। आइसोमर होता क्या है, तो आइसोमर ध्यान से सुनिए, आइसोमर क्या होता है। आइसोमर वो होता है जिसका कि मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम हो, यानी सी फाइव एच ट्वेल्व ही हो सारे स्ट्रक्चर में, लेकिन उनका जो स्ट्रक्चरल जो है जियोमेट्री जो है स्ट्रक्चरल ज्योमेट्री वो डिफरेंट हो, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग आइसोमर्स कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए तो एन पैटर्न का भी जो है स्ट्रक्चर फार्मूला जो है, sorry geometry molecular formula C five H ten ही है, आइसोपेंटेन का भी molecular formula C five H ten ही है, नियोपेंटेन का भी molecular formula C five H ten ही है, लेकिन स्ट्रक्चर देखिए डिफरेंट डिफरेंट है। तो इस तरह के हम लोग मोर इस तरह के स्ट्रक्चर को हम लोग डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर जो एक सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला का निकलता है उसी को हम लोग आइसोमर्स कहते हैं। और यहाँ पे आइसोमर इस तरह का आपको बनता हुआ दिख रहा है, आप इसको देख के समझ लेंगे, ठीक है। चलिए देन फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, फोर्थ क्वेश्चन ये है माय डियर स्टूडेंट कि how many two properties of carbon lead to huge number of carbon compounds we can see around. यानी कि ऐसा दो प्रॉपर्टी बताइए carbon का जिसमें कि बहुत ज़्यादा मात्रा में carbon कंपाउंड जो है वो बनते हो, बनता हुआ हमें दिखता हो, ठीक है। तो यहाँ पे पहला कैटेनेशन है। कैटेनेशन में क्या होता है, कैटेनेशन प्रॉपर्टीज में क्या होता है देख लेते हैं। कैटेनेशन में कि carbon has unique ability to form bonds with other atom of carbon, यानी carbon के पास एक यूनिक जो है एबिलिटी है कि वो दूसरे carbon के साथ मिलकर के एक अपना बॉन्ड शेयरिंग कर लेता है, ठीक है। और बहुत बड़े मात्रा में जो है एक मॉलिक्यूल्स carbon का बना सकता है, बहुत बड़े मात्रा में, इन्फिनाइट तक भी जा सकता है। This property is called catenation, उसी को हम लोग कैटेनेशन बोलते हैं। This compound may have long chain of carbon भी बन सकता है, ब्रांच चेन भी बन सकता है carbon का, या फिर वो एक रिंग्स भी बन सकता है, यानी साइक्लिक भी जो है वो बन सकता है, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है। एक आपका स्ट्रेट चैन है, ये, ये आपका ब्रांच चैन है, और ये आपका जो है एक साइक्लिक फॉर्म है carbon carbon का बॉन्डिंग का। देन नेक्स्ट carbon का क्या है, तो नेक्स्ट जो है carbon शो करता है क्या, next carbon addition, sorry addition नहीं, एडिशन का वो उसी में आ जाएगा। carbon को अगर हम एडिशन मेथड लगाएं तो carbon जो है वो लिंक्ड सिंगल बॉन्ड भी शो करता है, डबल बॉन्ड के साथ भी शो करता है और ट्रिपल बॉन्ड के साथ भी शो करता है। देन उसका जो सेकंड प्रॉपर्टीज है वो है टेट्रावैलेंसी। अब आपको पता है carbon टेट्रावैलेंसी शो करता है, क्यों टेट्रावैलेंसी वो शो करता है, तो वैलेंसी आप उसका निकाल के देखिएगा तो लास्ट में उसका जो आउटर मोस्ट सेल होता है उसका चार इलेक्ट्रॉन बचता है, इसलिए हम लोग बोलते हैं carbon का चार वैलेंसी होता है। लेकिन <laughs> ये जो है चार उसका जो लास्ट में आउटर मोस्ट सेल में बचा है carbon का, वो जो है there are monovalent in other the satisfying by tetravalency. Carbon जो है वो अपना डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड जो है विथ carbon के साथ जो है या फिर ऑक्सीजन के साथ जो है या फिर नाइट्रोजन के साथ जो है वो शो करता है। यानी carbon carbon के साथ सिंगल बॉन्ड शो कर लेता है और carbon ऑक्सीजन के साथ तो या डबल बॉन्ड शो कर लेता है और carbon नाइट्रोजन के साथ जो है वो ट्रिपल बॉन्ड का जो है वो फॉर्मेशन वो शो करता है carbon, ठीक है। क्योंकि उसके बाद चार, चार बॉन्डेड जो है वो carbon जो है अपना एक सिंगल carbon चार बॉन्ड जो है बनाता है, तो तीन बॉन्ड तक जो है, तीन बॉन्ड होते हैं सिंगल डबल ट्रिपल, तो तीनों बॉन्ड carbon जो है वो शो कर लेता है। चलिए, so compound of a carbon formed by oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, chlorine and many element के साथ जो है वो रिएक्शन कर सकता है carbon और बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है। Depends on the element other than the carbon present in the molecules. अब वो डिपेंड करता है एलिमेंट पर कि उसमें कितना जो है carbon मॉलिक्यूल्स है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उम्मीद है ये सारा जो है आप समझ गए होंगे, दोनों प्रॉपर्टीज, चार क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। देन फिफ्थ है कि what will be the formula and electron dot structure of cyclopentane. So ये मेरे तरफ से माय डियर जो है आपके लिए होमवर्क है, इसको आप कंप्लीट कीजिए और कंप्लीट करके और मुझे जो है नेक्स्ट वीडियो में आप बताएंगे कि इसका जो है आंसर क्या है और कैसे है, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंप्लीट करेंगे क्या, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे NCERT का जो बैक एक्सरसाइज है उसको अब हम लोग कंप्लीट करेंगे। इंटेक क्वेश्चन आपका जो है वो चैप्टर फोर से कंप्लीट हो गया आपका, कहाँ से, carbon and इट्स कंपाउंड से, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में NCERT का एक्सरसाइज लेके, देन उसके बाद हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके बहुत सा जो है आपके लिए लाया हूँ, बहुत सा चीज़ है। ये देखिए इतना मटेरियल आपका सिर्फ चैप्टर फोर से जो है एक क्वेश्चन है, सिर्फ इतना। ये देखिए, तो आप लोग जुड़े रहिए क्लास में और इतने सारे मटेरियल्स, इतने सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस जो है वो आपको मैं कराऊंगा, तो आप लोग क्लास में बस जुड़े रहिए, आपका ये सारा जो है हो जाएगा, एक क्वेश्चन आपका इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। इसी तरह से पढ़ाई करते रहिए। All the very best, bye bye friend, my dear student.